जितना पहनने में आपको आरामदायक और आसान होगा उतना ही इसको बनाने में भी आसान है। यह एक simple और official blouse है जो स्लीवलेस है। आप चाहे तो इसमें बाजू लगा भी सकते हैं और चाहे तो नहीं भी लगा सकते हैं। और इसका बैक गला भी भी है और फ्रंट गला भी भी है। आप आपके हिसाब से गले की आकार दे सकते हैं, लेकिन फ्रंट की गला अगर भी रहेगा तो ज़्यादा बेटर डिजाइन आएगा बनकर। अगर आप चाहते हैं कि ये डिजाइन सेम आपका बनकर तैयार हो, सेम लुक आए, तो इसके लिए आपको इस तरीके की लाइनिंग वाली स्ट्रिप जो कपड़ा होगा, इस तरीके का कपड़ा अगर आप चूज करेंगे तो आपका सेम लुक बनकर तैयार होगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इस ब्लाउज की जो मेजरमेंट है वो कुछ इस तरीके से है, लेकिन मैं पूरा मेजरमेंट एक्सप्लेन नहीं करूंगा, यह आप सिर्फ समझाने की पर्पज से मैं आपको मेजरमेंट बता रहा हूं। आपको इस मेजरमेंट से ब्लाउज को बिल्कुल भी नहीं बनाना है, आपको आपके मेजरमेंट के हिसाब से ब्लाउज बनाना है। सिर्फ इसमें दो चीज़ आपको समझने का है कि शोल्डर की कटिंग कैसे होगी और बैक में किस तरीके से हम डॉट लगाएंगे या नहीं लगाएंगे। तो इस कपड़े को रखते हैं साइड में और अस्तर पे पहले कटिंग करेंगे और पहले हम बैक की भाग कटिंग करेंगे, जैसा सभी ब्लाउज में कटिंग करते हैं वैसा। और इसमें ज़्यादा कपड़ा हमें लगेगा नहीं क्योंकि स्लीव्ज नहीं है, तो आप किसी भी तरीके से इसको कटिंग कर सकते हैं। बैग में ओपन नहीं है तो जो बंद भाग है वो अपने साइड रखना है और खुला हुआ भाग आपके साइड रखना है। इसको ऐसा कर लेंगे और एक हमें इधर पे सीधा निशान लगा देंगे। सीधा हुआ नहीं, ऐसा, ठीक है। इसके बाद इसकी लंबाई जो है चौदह इंच रेडी है, तो इसमें हम पंद्रह इंच रखेंगे। देखिए ऐसा, एक बार ऐसे आपको माप कर मिला लेना है। पंद्रह पंद्रह इंच दोनों जगह होना चाहिए, नहीं तो लाइन क्रॉस हो जाएगा जैसा मेरा हुआ। देखिए ऐसा। उसके बाद अब आपको शोल्डर समझना है कि शोल्डर क्या मामला है शोल्डर का और कैसे आपको कटिंग करना है। शोल्डर इसमें चौदह इंच रेडी है, जो हमने बॉडी से नाप लिया है वो पूरा रेडी रखा है, ठीक है। अगर आप दूसरे ब्लाउज से यानी डीप गले की ब्लाउज से माप लेते हैं तो आपको शोल्डर जो है बॉडी से माप लेना है, इतना आपको ध्यान रखना है। सिर्फ शोल्डर की बात कर रहा हूँ, शोल्डर आपको बॉडी से नाप लेना है और जो भी बॉडी में शोल्डर आए उतना ही आपको शोल्डर रखना है। और आधा आधा इंच मार्जिन जो है दोनों साइड अपने आप कम हो जाएगा तो जाके वो प्रॉपर फिट हो जाएगा, ज़्यादा कुछ रहेगा नहीं, ठीक है। इसमें चौदह इंच है, चौदह इंच के आधा सात इंच पे हम यहाँ पे निशान लगा दिए, ठीक है। अब इसमें हम आधा इंच शोल्डर को डाउन भी करेंगे, ये आपको भी करना है। और नेक की समझना है, नेक जो है साढ़े तीन इंच हम रख रहे हैं इसमें, नेक की चौड़ाई ज़्यादा रहेगा, इतना याद रखिएगा। तो नेक साढ़े तीन इंच चौड़ा रखना है, बैक में भी और फ्रंट में भी, दोनों में। उसके बाद यहाँ से यहाँ इसको हम मिलाएंगे, सिर्फ यही समझना है, बाकी कुछ है नहीं इसमें। अब नीचे जो है हम डॉट नहीं दे रहे इसमें, डॉट की कोई आवश्यकता नहीं है, डॉट नहीं देंगे तो भी चलेगा। तो ये जो है हमारा कमर चौंतीस इंच है, तो चौंतीस इंच के चौथा भाग जो होता है साढ़े आठ इंच होता है, तो साढ़े आठ इंच यहाँ पे आपको निशान लगाना है, ठीक है। और जितना इधर पे मार्जिन रखना है एक्स्ट्रा वो रख लीजिएगा। थोड़ा सा हम इधर पे कर्व शेप देने के लिए आधा इंच ऊपर करते हैं, हम ज़्यादा नहीं कर रहे हैं, सिर्फ आधा इंच ऊपर करेंगे, बाकी कुछ करने की ज़रूरत आपको नहीं है इसमें। और यहाँ से यहाँ हम इसको ऐसा जो है मिलाएंगे, देखिए ऐसा समझ में आ रहा होगा। अब नेक डिप जो है सात इंच रखना है सीधे में, ऐसा नहीं रखना है, ऐसा रखेंगे तो कम ज़्यादा हो सकता है, यानी यहाँ से सात इंच तो यहाँ से साढ़े छः इंच हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम सात इंच लेंगे नेक डिप, बैक और फ्रंट का दोनों। अब बैक में आप इससे ज़्यादा भी नेक डिप दे सकते हैं और इससे कम भी दे सकते हैं, हाँ, वो आपके ऊपर है कि कैसा आपको देना है। और यहाँ से यहाँ हम इसको सीधा सीधा ऐसा ले लेंगे, देखिए बैक नेक ऐसा है। अब थोड़ा सा इसमें कर्व शेप देंगे इस पट्टी के माध्यम से, देखिए थोड़ा सा देंगे हम, ज़्यादा नहीं देंगे। देखिए इस तरीके से, ओके, ये क्लियर हो गया डाउट। अब आर्म होल जो है हमारा पंद्रह इंच है, तो पंद्रह इंच में चेस्ट के छठा भाग लीजिए, अड़तीस भागा छः, इसमें छः पॉइंट तैंतीस आया, यानी सवा छः ही आया इसमें, तो सवा छः हम रख लेते हैं, ज़्यादा नहीं लेंगे। यहाँ पे आया। अब ये जो है एक जजमेंट के लिए है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपको इतना ही रखना है, फिर आगे भी मिलाएंगे हम, बताएंगे कैसे मिलाना है। सात इंच यहाँ आया तो सात इंच हम यहाँ पे भी रख लेंगे, ठीक है। और ये ऐसा ले लेंगे, ओके, और इसको जो है ऐसा इधर की ओर कर देंगे। अब आपको टेप रख कर देखना है, पहले यहाँ पे जो है अपर चेस्ट का निशान लगा लेना है। अपर चेस्ट हमारा साढ़े नौ इंच आएगा, अड़तीस है तो साढ़े नौ और डेढ़ इंच इधर के लिए मार्जिन हो जाएगा। तो पहले ये दोनों को हम सीधा कर लेते हैं, फिर आपको समझ में आएगा अच्छे से। बैग में फुल ब्रेस्ट का निशान लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ से यहाँ आपको मापना है कि आर्म होल परफेक्ट आ रहा है कि नहीं, ये हम सभी वीडियो में बताते हैं ताकि कोई नया लोग भी देख रहे हैं तो समझ ले, ठीक है। तो इसमें जो है देखिए लगभग हमारा आ रहा है उतना ही, देखिए साढ़े सात के पंद्रह हो गया, ये परफेक्ट है। अब यहाँ से सिलाई लगेगा और यहाँ आएगा तो अपने आप वो सही हो जाएगा। तो थोड़ा सा हम इसको क्या करेंगे, कर्व शेप ऐसा देंगे, देखिए, और ये वाला जो इधर ऊपर है इसको थोड़ा अंदर कर दीजिए ताकि ये अंदर कांख के अंदर जो होता है आर्म होल के अंदर वो अंदर चला जाए। एक चीज़ का आपको और ध्यान देना है कि अगर स्लीवलेस यानी बगैर बाजू का बनाते हैं तो आर्म होल जो है थोड़ा सा छोटा रखिएगा, बड़ा नहीं रखिएगा, ढीला नहीं रखिएगा, नहीं तो आर्म होल की जगह पे कांख दिखने लग जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। ओके, हम इसको पहले कटिंग कर लेते हैं। मैंने बैक का पार्ट कटिंग कर दिया है, अब हम फ्रंट की पार्ट कटिंग करेंगे। और फ्रंट की पार्ट कटिंग करने के लिए सीधा हम इसको अपने साइड घुमाएंगे। ये वाला जो भाग है इसको अपने साइड घुमा लेंगे, ठीक है, क्योंकि हमारा फ्रंट में ओपन दिया हुआ है। और उसके बाद इधर पे क्या करना है आपको, देखिए इधर पे आपको एक सीधी लाइन खींच लेना है। ये पहले खींच लेना है, नहीं तो बाद में ये गड़बड़ हो सकता है, क्योंकि ये मार्जिन आई और हुक पट्टी बनाने के लिए है। इसको हम अपने साइड ऐसा घुमाते हैं, ठीक है, तो ज़्यादा बेटर होगा कटिंग करने में। इस साइड हम निशान लगाते हैं, समझिए, ये हो गया। अब इसको हम ऐसा रखेंगे, देखिए ये मार्जिन छोड़ने के बाद आपको रखना है यहाँ पे, ये हो गया। अब यहाँ पे आधा इंच आपको बढ़ाना है, यहाँ पे लंबाई जो है आधा इंच बढ़ा देना है, देखिए इस तरीके से। ये क्लियर हो गया डाउट। अब यहाँ पे जो सेम इसके हिसाब से आपको निशान लगाना है, कुछ भी फर्क नहीं करना है इसमें। अब इसके बाद इसको हम साइड कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे फ्रंट का हाला डिप करेंगे आर्म होल का। ये कितना करते हैं हम, आधा इंच करते हैं, और इसको थोड़ा सा ऊपर लेते हैं, ऊपर ऐसा। लेकिन क्या करना है आपको, ये हमने निशान लगा कर दिखाया है, लेकिन कटिंग नहीं करना है, क्योंकि ये प्रिंसेस कट है। और जब ये कटोरी ज्वाइंट कर लेंगे तो हम बैक के सहारे फ्रंट को ये कट करके एक्स्ट्रा जो कपड़ा होगा वो निकालेंगे। पहले आपको कट करके नहीं निकालना है, नहीं तो ब्लाउज में जो है बिगनर्स लोग को थोड़ा तकलीफ हो जाएगा। ओके, तो ये समझ में आ गया कि कैसे है। अब आपको क्या करना है, पहले मैं यहाँ से कट करके हटा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। यहाँ से आपको ब्रेस्ट का पॉइंट निकालना है दस इंच। ये दस इंच में सभी में बताता हूँ, साढ़े नौ, सवा नौ, दस, पौने दस यही रहता है, ठीक है, इससे ज़्यादा कम नहीं होता है। यहाँ पे हम दस इंच पे निशान लगाया, उसके बाद यहाँ से इसको हम चार इंच लेंगे, क्यों चार इंच लेंगे? क्योंकि ये चालीस का साइज है। तो ये हमारा हो गया ब्रेस्ट पॉइंट, समझ गए? ये हमारा ब्रेस्ट पॉइंट हो गया। अब यहाँ पे जो क्या करना है, आर्म होल में यहाँ पे ले लीजिए आप साढ़े चार इंच, यहाँ पे एक निशान लगाइए। अब यहाँ पे लेंगे हम साढ़े तीन इंच, समझ गए? और इसको हम ऐसा करेंगे, देखिए ऐसा, और फिर इसको ऐसा हो गया। अब थोड़ा सा ये वाला भाग जो है थोड़ा सा और हम बाहर करेंगे, तभी जाकर परफेक्ट आएगा। इतना बाहर कर देंगे, इस साइड कर देंगे। अब यहाँ पे अपर चेस्ट और फुल ब्रेस्ट दोनों की निशान की ज़रूरत है। आपको समझना है कि फुल ब्रेस्ट की मेजरमेंट कैसे होगी इसमें, वो चीज़ आप ध्यान रखिएगा। अब हमें कमर में चाहिए साढ़े आठ इंच चौथे भाग में, ठीक है। तो यहाँ पे आया हमारा सवा तीन इंच, ठीक है, सवा तीन इंच आया। तो इधर जो निशान लगाना है हमें लगाना है सवा पाँच इंच, लेकिन उससे पहले बीच में हमें गैप देना है पफ के लिए। तो पफ के लिए हम यहाँ से यहाँ इसमें जो गैप देंगे हम देंगे पौने दो इंच का, ठीक है। पौने दो इंच के गैप देने के बाद यहाँ से हम सवा पाँच इंच पे निशान लगाएंगे, ये रहा, और डेढ़ इंच मार्जिन होगा, समझ गए। ये हमारा डॉट के लिए होगा और ये फिटिंग के लिए होगा, एक कच्चा होगा, समझ गए। इस तरीके से निशान लगाना है। अब इधर पे जो है यहाँ पे एक इंच का गैप देना है, यहाँ पे भी एक इंच का आपको गैप देना है, और ये वाला जो है ये यहाँ से ऐसा ले लेना है, देखिए ऐसा, समझ गए, ऐसा। और ये यहाँ से ऐसा लाना है, ऐसा ला के ऐसा मिला देना है, समझे, क्लियर हो रहा है डाउट? ऐसा मिलाना है आपको। ये जैसे पूरा होगा उसके बाद यहाँ पे जो हमने आधा इंच बढ़ाया है वो वाला हम यहाँ पे आधा इंच कम कर देंगे और इसमें मार्जिन देंगे हम, ठीक है, कटोरी के पल्ले में मार्जिन देंगे, ओके। और इसमें मार्जिन है तो देखिए क्या हुआ कि ये वाला मार्जिन इसमें आ गया, तो हमें आधा इंच थोड़ा सा इधर पे और बढ़ाना है, आधा इंच और बढ़ेगा तभी ये मार्जिन इधर पे कवर होगा। अब अपर चेस्ट के लिए आप समझिएगा कि कैसे अपर चेस्ट की मेजरमेंट लेते हैं। तो अपर चेस्ट में यहाँ पे जो है हमारा पौने सात इंच है और चाहिए कितना हमें साढ़े नौ इंच चाहिए। तो उसके बाद ये साढ़े पौने सात इंच माइनस करने के बाद जो बचता है हमारा वो सवा दो इंच बचता है। तो यहाँ से हम सवा दो इंच लेंगे, देखिए यहाँ से ओके, उसके बाद डेढ़ इंच मार्जिन ले लेंगे, समझ गए। इस तरीके से ये मेजरमेंट होगा आपका। और यहाँ पे जो है थोड़ा बढ़ा के, यानी ये हमारा बैग में यहाँ गया है, लेकिन ये जो कटिंग होगा हम यहाँ से करेंगे, वो दोनों कवर होगा बाद में। तो अब इसको और इसको देखिए ऐसा मिलाना है, ये हो गया, और ये यहाँ जाएगा। फुल ब्रेस्ट की मेजरमेंट मैं आपको बताता हूँ कि कैसे मापना है। फुल ब्रेस्ट हमें 10 इंच चाहिए, तो 10 इंच के लिए ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे कितना आ रहा है हमारा साढ़े तीन इंच, और यहाँ पे कितना आ रहा है छः इंच, छः और तीन नौ, साढ़े नौ इंच आ रहा है। थोड़ा सा इसमें और कवर होगा और थोड़ा सा ये ढीला हो जाएगा, तो ये अपने आप जो है ये दस इंच हो जाएगा, ठीक है। तो 10 इंच, 10 चौका 40 चौथे भाग में आपका ये बैठ जाएगा। अगर नहीं बैठता है यहाँ पे तो आपको क्या करना है कि ये वाली मार्जिन जो है, ये वाली गैप, ये दोनों गैप को आधा आधा इंच और बढ़ा देना है। जैसे ये दोनों गैप बढ़ाओगे तो ये वाला और इधर भागेगा तो आपका ये अपने आप आ जाएगा। लेकिन अगर ये नहीं होता है तो आप इतना सा और ज़्यादा कटिंग कीजिए, इतना ज़्यादा और कटिंग करेंगे तो ये अपने आप परफेक्ट आएगा, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे जो है आधा इंच हमने बढ़ाया था, उसको भी हम ऐसा क्रॉस करेंगे, देखिए ऐसा, तब जाके हमारा ये परफेक्ट होगा, नहीं तो नहीं होगा, समझ गए। तो अब इसको कट कर लेते हैं। देखिए मैंने इसको कट कर दिया है। अब आर्म होल में मैंने डीप नहीं दिया है, ध्यान रखिएगा। ये सिलाई लगाने के बाद कटोरी जब जुड़ जाएगा उसके बाद हम यहाँ की जो है बैक के सहारे फ्रंट में डीप करेंगे और ये वाला भाग भी हम बैक से मिलाएंगे। बैक से आपको ये वाला भाग जो है जोड़ने के बाद मिलाना है, ठीक है, कि कहाँ पे हमारा भाग के जा रहा है। बैठाने के बाद पहले आपको नहीं करना है, नहीं तो ये थोड़ा सा बिगड़ जाएगा, छोटा बड़ा हो जाएगा तो परफेक्ट नहीं होगा। तो इतना चीज़ कट गया है। अब हम क्या करते हैं, मेन कपड़े पर कटिंग करके आपको और बताते हैं। देखिए मैंने इस तरीके से बैठा दिया है। हमारा ब्लाउज कितने कपड़े में बैठ रहा है वो देख लेते हैं एक बार हम। ये ब्लाउज लगभग हमारा 70 सेंटीमीटर में आराम से बैठ रहा है, 40 साइज का, ठीक है। अगर बाजू लगाते हैं तो भी बाजू हमारा इधर से निकल जाएगा और इधर भी कपड़ा हमारा बच रहा है, लेकिन पना अगर ज़्यादा है, 40 का पना है तो, अगर 40 का पना नहीं है तो यहाँ पे आपको एडजस्ट करके कटिंग करना पड़ेगा, ओके। तो इस तरीके से आपको बैठा के कटिंग कर लेना है। और गला जो है, ये गला हम कटिंग नहीं करेंगे फ्रंट में भी और बैक में भी, और बैक और फ्रंट का गला दोनों सेम रहेगा, बैक और फ्रंट का गला दोनों सेम रहेगा, ठीक है। तो पहले हम इसको कटिंग कर लेते हैं।
देखिए मैंने मेन पल्ला भी कटिंग कर दिया है। तो कटिंग हमारा यहीं पे कंप्लीट हो चुका है और जो गला है मैंने कटने के लिए नहीं बताया है, वो फ्रंट में और बैक में दोनों में सेम गला है। तो हम स्टिचिंग पार्ट जो आएगा अगली वीडियो उसमें मैं बताऊंगा कि इसको professional तरीके से आप कैसे सिलाई कर सकते हैं ताकि ब्लाउज बनाने के बाद अच्छा दिखना चाहिए। अगर आप अच्छे कटिंग कर लेते हैं और अच्छे ढंग से सिलाई नहीं करते हैं तो भी आपका ब्लाउज की खूबसूरती बिगड़ जाता है। तो छोटी-छोटी बातों को ध्यान देना पड़ता है, जो आगे बताऊँगा कि गला कैसे बनाना है आपको और इसको ब्लाउज को बनाना कैसे है। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट हमें जरूर कीजिएगा और आगे आपको किस टाइप की वीडियो चाहिए वो भी कमेंट कीजिएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।